कोलकाता नाइट राइडर्स और लखनऊ सुपर जायंट्स के बीच में दोस्तों ipl का मैच नंबर 28 खेले जाने वाला है ईडन गार्डन कोलकाता पे। और दोस्तों ये डे का मैच है, ये मैच आप लोग देखोगे साढ़े तीन बजे से लाइव। बाकी दोस्तों अगर आप लोग मेगा ग्रैंड लीग के लिए टीम बना रहे हो तो आज का ये वीडियो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो पे मैं आप लोगों को मेगा ग्रैंड लीग का कंप्लीट लॉजिक बताऊंगा। कुछ ऐसे important low selection percentage player बता रहा हूं जिनके बिना मेगा ग्रैंड लीग जीतना इंपॉसिबल है। कॉपी पेन रख लीजिए दोस्तों अपने पास, वीडियो को लाइक कर दो और मोबाइल से हाथ पीछे करके बैठ जाओ। आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक कर दो और मोबाइल को अगले 25 मिनट तक दोस्तों टच मत कीजिएगा, because मैं चाहता हूं आप लोग पूरा कंसंट्रेट दो यहां पर, ताकि आप लोग पूरे लॉजिक को समझो और एक बेहतरीन टीम बना पाओ। बाकी पंट प्लेयर्स की अगर मैं बात करूं तो यहां पर कुछ लो सिलेक्शन परसेंटेज प्लेयर है। ये वो प्लेयर्स है ना दोस्तों जिनके बिना मेगा ग्रैंड लीग इंपॉसिबल है जीतना। बट यहां पर काफी प्लेयर्स हैं, इनमें से किस प्लेयर को आप लोगों ने लेकर चलना है वो डिस्कस करूंगा आप लोगों के साथ। तो सबसे पहले अगर बात करूं इन लो सिलेक्शन परसेंटेज प्लेयर जिन्हें मैं पंट प्लेयर्स कहता हूं, इस पे आप लोगों को वेंकटेश अय्यर, एक सेकंड, वेंकटेश अय्यर दिखेगा, दीपक हुड्डा दिखेगा, देवदत्त पादिकल दिखेगा, आयुष बडूनी दिखेगा, आप लोगों को रमनदीप सिंह दिखेगा, अनुकूल रॉय दिखेगा, आप लोगों को वरुण चक्रवर्ती और अरशद खान खेलता हुआ दिखेगा। ये बहुत ही लो सिलेक्शन परसेंटेज प्लेयर है। लास्ट मैच में भी आप लोगों ने देखा आयुष बडूनी ने जबरदस्त परफॉर्मेंस किया था। क्लियर? तो इस मैच पे आप कौन-कौन इंपॉर्टेंट रह सकते हैं, ध्यान से सुनिएगा। देखो लो सिलेक्शन परसेंटेज प्लेयर्स में एक तो वेंकटेश अय्यर काफी इंपॉर्टेंट लग रहा है मुझे, काफी इंपॉर्टेंट, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट प्लेयर। यहां से देवदत्त पादिकल भी काफी इनिंग्स पे फ्लॉप हो चुका है, होपफुली इसकी भी एक बड़ी पारी ड्यू है, ये भी एक इंपॉर्टेंट प्लेयर लग रहा है मुझे। बाकी अगर यहां पर आप लोग बात करो तो वरुण चक्रवर्ती और अरशद खान, इन दोनों में से एक ना एक प्लेयर 100% आएगा ही आएगा, मेगा ग्रैंड लीग पे ध्यान रखिएगा। तो ये low selection percentage important players है दोस्तों, जो मुझे लगता है, मतलब मुझे प्रैक्टिकली लगता है कि वेंकटेश अय्यर हो गया, देवदत्त पाडिकल हो गया और वरुण चक्रवर्ती और अरशद खान, इनमें से आप लोगों को तीन प्लेयर चूज करने हैं लो सिलेक्शन परसेंटेज प्लेयर। कितने प्लेयर्स लेकर चलने हैं? तीन प्लेयर्स लेने हैं। मतलब जो आप लोगों को यहां पर कितने प्लेयर दिख रहे हैं, आठ प्लेयर्स दिख रहे हैं ना, इन आठ प्लेयर्स में से दोस्तों आप लोगों ने तीन प्लेयर को लेकर ही चलना है अगर आप लोग मेगा ग्रैंड लीग की टीम बना रहे हो, इस बात को ध्यान रखिएगा।
बिना इनके ना मेगा ग्रैंड लीग की टीम नहीं बनने वाली है। तो तीन प्लेयर चूज करना है। मैंने जो प्लेयर्स बताए, वेंकटेश अय्यर, देवदत्त पादिकल, वरुण चक्रवर्ती और अरशद खान, ये मेरे अपने प्लेयर्स है। आप लोग चाहो तो यहां पर दीपक हुड्डा हो गया, रमनदीप सिंह हो गया, अनुकूल रॉय, इन कॉम्बिनेशंस को बनाइएगा। मतलब यहां से तीन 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 प्लेयर अलग अलग कॉम्बिनेशंस पे पिक कीजिएगा। क्लियर? इन प्लेयर्स के नाम लिख लो वीडियो को पॉज करके, या तो ध्यान रखिएगा इन प्लेयर्स के बारे में। सेकंड कैटेगरीज के जो प्लेयर्स आते हैं ये होते हैं लॉस मेकर्स। मालूम है क्यों? क्योंकि अगर मैं आप लोगों को बोलूं ना टीम बना कर दो, आप लोग आंख बंद करके इन प्लेयर्स को उठाने वाले हो अपने टीम पर। ये वो आठ प्लेयर है जिन्हें हर कोई अपने टीम पर उठाने रहा है। KL Rahul, Nicholas Pooran, Quinton de Kock, Phil Salt, Shreyas Iyer, Andre Russell, Sunil Narine और मार्कस स्टोइनिस। इन प्लेयर्स को सब लोग अपने टीम पर पिक कर रहे हैं, सब लोग अपने टीम पर पिक कर रहे हैं। ये लॉस मेकर्स है। क्यों मालूम है? क्योंकि मेगा ग्रैंड लीग्स पे इन आठ प्लेयर्स में से आप लोगों को चार या पांच प्लेयर्स ही दिखेंगे जो कि मेगा ग्रैंड लीग की टीम्स पर आएंगे। तीन प्लेयर्स इन आठ प्लेयर्स में से हंड्रेड परसेंट फ्लॉप होने वाले हैं। हंड्रेड क्या फाइव हंड्रेड परसेंट, one thousand percent, ठीक है। तो इन आठ प्लेयर्स में से आप लोगों को चार प्लेयर्स ही पिक करने, चार को तो ड्रॉप करके चलना है। विकेट कीपिंग वाला सेक्शन देख रहे हो कितने प्लेयर्स दिख रहे हैं, चार प्लेयर्स दिख रहे हैं ना यहां पर। ज्यादा से ज्यादा दोस्तों यहां से दो ही प्लेयर आएंगे मेगा ग्रैंड लीग पे। क्लियर? बाकी Andre Russell, Sunil Narine, Marcus Stoinis, यहां पर भी आप लोगों को श्रेयस अय्यर हो गया। ये जो चार प्लेयर दिख रहे हैं ना, इन चार प्लेयर में से होपफुली दो ही प्लेयर अंदर आते हुए दिखेंगे, इस बात को ध्यान रखिएगा। तो मेगा ग्रैंड लीग की अगर आप लोग कॉम्बिनेशंस बना रहे हो तो इन लॉस मेकर्स प्लेयर से बचकर रहना है। टीम पर तो रखना है, स्मॉल लीग पे तो पिक करेंगे इन्हें, लेकिन मेगा ग्रैंड लीग पे इन हाई सिलेक्शन परसेंटेज प्लेयर्स को ड्रॉप करेंगे। स्टैट्स के थ्रू मैं आप लोगों को बताऊंगा। लास्ट मैच आप लोगों ने देखा होगा, मैंने सबको बोल दिया था कि निकोलस पूरन को ड्रॉप करके चलना, बोला था, सबको बोला था ना, निकोलस पूरन को ठोक के बोला था Telegram ग्रुप पे कि निकोलस पूरन को सब ड्रॉप करके चलो। क्या हुआ था? निकोलस पूरन पहले ही बॉल पे आउट हुआ था। क्लियर? तो इन हाई सिलेक्शन परसेंटेज प्लेयर्स को हम लोगों ने ड्रॉप करना है, ध्यान रखिएगा। अब आते हैं कुछ गेम चेंजर्स। अब मैंने इन्हें गेम चेंजर्स क्यों कहा, ध्यान दो। <clears throat> गेम चेंजर्स की अगर मैं बात करूं तो यहां पर आप लोगों को रिंकू सिंह, रघुवंशम, रघुवंशी, कृणाल पांडे, मिचेल स्टार्क, रवि बिश्नोई, नवीन उल हक, यश ठाकुर और अरोरा दिखेंगे। अब इन्हें मैंने क्यों बोला गेम चेंजर, इस बात को ध्यान रखो, बिकॉज मुझे पता है दोस्तों यहां में से जो आप लोगों को टोटल यहां पर आठ प्लेयर दिखे हैं ना, इन आठ प्लेयर्स में से दोस्तों आप लोगों को ध्यान दीजिएगा, कम से कम अपने टीम पे तीन या चार प्लेयर्स लेकर ही चलना है। और जो ये प्लेयर्स है ना दोस्तों, इन्हीं प्लेयर्स में से आप लोगों को कल के मैच के वीसी कंटेंडर भी मिलेंगे। इसे भी आप लोग चाहो तो नोट डाउन करके रख लीजिएगा।
वाइस कैप्टन या कैप्टन के कंटेंडर इन्हीं गेम चेंजर्स प्लेयर में से आप लोगों को मिलने वाले हैं। तो तीनों कैटेगरी के प्लेयर्स हो गए, punt players, loss makers, game changers. इन तीनों कैटेगरीज में से प्लेयर्स को आप लोगों ने चुनना है, उन्हें कंबाइन करना है और मेगा ग्रैंड लीग की टीम बनानी है। क्लियर है? कोई डाउट नहीं है ना? अब दोस्तों यहां पर एक बार आप सभी लोग पिच रिपोर्ट देख लो। पिच रिपोर्ट की अगर मैं बात करूं तो ईडन गार्डन पे यह मैच होने वाला है। क्लियर? लास्ट मैच दोस्तों यहां पर कोलकाता नाइट राइडर्स और सनराइजर्स हैदराबाद के बीच में खेला गया। हुआ क्या इस मैच पे? कोलकाता नाइट राइडर्स की टीम ने 208 रन बना दिए सात विकेट के नुकसान पे। चार विकेट पेसर को मिले थे, दो विकेट स्पिनर को मिले थे। सनराइजर्स हैदराबाद की टीम इस रन को चेज नहीं कर पाई, 204 तक पहुंची, सात विकेट उनके भी गिरे, पांच विकेट पेसर को, दो विकेट स्पिनर को। सीधा सा एक पिच रिपोर्ट निकल कर आता है। यहां पर ईडन गार्डन पे जो पिच है दोस्तों बैट्समैन को फेवर करती है, 200 प्लस का स्कोर यहां पर इजीली बन जाता है। सेकंड इंपॉर्टेंट बात, यहां पर पेसर को एडवांटेज रहता है स्पिनर के मुकाबले में, बट क्योंकि कल का यह मैच दिन का मैच है, ध्यान दीजिएगा दोस्तों, जो सेकंड इनिंग्स के स्पिनर है ना, ये थोड़ा सा डोमिनेट कर सकते हैं मैच को। आप सभी लोग इस बात को ध्यान रखिएगा टीम बनाते वक्त। बाकी लाइव मैं आप लोगों को पिच रिपोर्ट पक्का से शेयर करूंगा, Telegram ग्रुप को ज्वाइन कीजिएगा। प्लेइंग 11 देख लेते हैं दोनों टीमों की। कोलकाता नाइट राइडर्स की प्लेइंग 11 की अगर मैं बात करूं तो फिल सॉल्ट और सुनील नारायण ओपन करने आते हैं, फिर रघुवंशी आते हैं, फिर श्रेयस अय्यर आते हैं, फिर वेंकटेश अय्यर आते हैं, उसके बाद रमनदीप सिंह दिखेंगे, फिर रिंकू सिंह दिखते हैं, फिर Andre Russell, Anukul Roy, Mitchell Starc, Vaibhav Arora और वरुण चक्रवर्ती आप लोगों को खेलते हुए दिखते हैं। इंपैक्ट प्लेयर्स की अगर मैं बात करूं तो Rinku Singh as a impact player खेले थे और दूसरा इंपैक्ट प्लेयर अनुकूल रॉय थे कोलकाता नाइट राइडर्स की टीम पर। बाकी बात करूं दोस्तों यहां पर लखनऊ सुपर जायंट्स की टीम पे तो क्विंटन डिकॉक और केएल राहुल ओपन करते हैं। फर्स्ट डाउन पोजीशन पे देवदत्त पार्दिकल आते हैं, उसके बाद मार्कस स्टोइनिस आते हैं, फिर निकोलस पूरन आते हैं। उसके बाद दोस्तों आप लोगों को दीपक हुड्डा, आयुष बडूनी दिखेंगे, फिर ऑलराउंडर वाले सेक्शन से कृणाल पांडे, फिर बॉलिंग वाले सेक्शन से रवि बिश्नोई, नवीन उल हक, यश ठाकुर और अरशद खान आप लोगों को खेलते हुए दिखेंगे। बाकी एक इंपॉर्टेंट बात दोस्तों, अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे Telegram ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है ना, तो नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन पे Telegram ग्रुप का लिंक है, लिंक के थ्रू Telegram ग्रुप को पक्का से ज्वाइन कर लीजिएगा। और ये लास्ट के कुछ मैच के विनिंग्स है, मतलब जो लास्ट मैच खेला गया है, आ, अगर देखोगे लखनऊ सुपर जायंट्स और दिल्ली के बीच में मैच हुआ था, चौदह हजार चार सौ चौरासी रुपए हम लोगों ने जीते थे। और ये हमने कहां पर जीता था? माई इलेवन सर्कल ऐप पर। इसीलिए आप लोगों को हमेशा मैं कहता हूं माई इलेवन सर्कल ऐप पर खेलो।
ठीक है ना। और ये टीम मालूम है क्या टीम होती है, ये मेरी एग्जैक्ट टीम होती है जो मैं आप लोगों को शेयर करता हूं Telegram ग्रुप पे। सेम टीम के साथ मैं खेलता हूं। बाकी जितने भी इन्फ्लुएंसर है ना, मतलब मोस्टली जो टीम देते हैं, मैंने एक चीज देखा है सभी को, कैप्टन नहीं देंगे, ग्यारहवां प्लेयर नहीं देंगे, वाइस कैप्टन नहीं देंगे। मैं एग्जैक्ट टीम दे देता हूं दोस्तों, एग्जैक्ट सेम टीम जिस टीम के साथ मैं खेलता हूं। बीट देखो यहां पर five seventy nine point five points थे हमारे, किसी भी इन्फ्लुएंसर के पॉइंट उठा के देख लो, इससे ज्यादा नहीं थे। लोग 540 पे क्लेम कर रहे थे, चार स्पॉट सात स्पॉट, ठीक है ना। ये पॉइंट आप लोगों को 25 स्पॉट तक रैंक वन लाकर दे सकता था। अपोनेंट को देखो 483 पे कैंसिल हो गया, 443 तक रहा, मतलब 150 150 पॉइंट से हम लोग यहां पर, यहां तो 200 प्लस पॉइंट से हरा दिया, 210 पॉइंट से हराया यहां पर। यहां पर देखोगे तो यहां पर भी 170 पॉइंट से हराया, ठीक है। और ये 1700 1700 रुपए के कॉन्टेस्ट थे, बड़े बड़े कॉन्टेस्ट थे, ठीक है, इजीली विन किया। सभी से रिक्वेस्ट है एक बात मेरी ध्यान से मान लो, माई इलेवन सर्कल ऐप को डाउनलोड कर लो, नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन पे लिंक है, और Telegram ग्रुप को पक्का से ज्वाइन करो। बाकी मेरे दिए गए लिंक के थ्रू माई इलेवन सर्कल ऐप को डाउनलोड करते ही 20% रियल एक्स्ट्रा कैश मिलता है क्रिक 23 कोड को यूज करते ही दोस्तों आप लोगों को। तो वॉलेट पे मनी ऐड करोगे तो क्रिक 23 कोड को पक्का से यूज कर लीजिएगा। बाकी पंद्रह सौ रुपए का इंस्टेंट बोनस मिलता है आप लोगों को, और आप लोगों को कम कंपटीशन पे मौका मिलता है मेगा ग्रैंड लीग विन करने का, जिसपे कि प्राइज मनी एक करोड़ से लेकर तीन करोड़ तक का है। नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन पे ही लिंक है। हेड टू हेड भी खेलते हो ना तब भी डाउनलोड करो, क्योंकि मेरी personal team my eleven circle app की आप लोगों को मिल जाती है Telegram पे सात बज के पंद्रह मिनट पे। आंख बंद करके लगाओ टीम और विनिंग पे रहो। क्लियर? किस मैच में कम पैसा लगाना है वो भी मैं आप लोगों को बता देता हूं। मैंने स्टार्ट करा था दोस्तों हजार रुपए से, अभी वॉलेट कहां पहुंच चुका है, फोर्टी थाउजेंड तक पहुंच चुका है, मतलब चालीस गुना हो गया पैसा, समझ रहे हो ना, माई इलेवन सर्कल ऐप पर। तो आप लोग अगर एक लाख से यूज करोगे तो सोचो कहां पर हो, बट पॉसिबल है माई इलेवन सर्कल ऐप पे। नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन पे लिंक है माई इलेवन सर्कल ऐप का भी, Telegram ग्रुप का भी, पक्का से ज्वाइन कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों अब सेक्शन वाइज एनालिसिस स्टार्ट कर लेते हैं, स्टैट्स को देख लेते हैं फटाफट से, उसके बाद इंपॉर्टेंट मैचअप्स बताऊंगा, मैचअप्स को पक्का से देखकर जाइएगा, क्योंकि जो आप मल्टीपल टीम्स बनाओगे ना तो मैचअप से एलिमिनेट करना स्टार्ट करोगे, हटाना शुरू करोगे कि अरे यार ये बॉलर है तो ये बैट्समैन नहीं होना चाहिए, इस टीम को हटाओ, इस टीम को हटाओ, इस टीम को हटाओ, परफेक्ट टीम निकल कर आ जाएगी ऑटोमेटिकली। क्लियर? ओके, वीडियो को देखने के बाद ना आपका दिमाग एआई के दिमाग से भी तेज काम करेगा, इस बात को ध्यान रखिएगा, बट एंड तक वीडियो देखकर जाना है। और जितने भाई लोग यहां तक पहुंच चुके हो, वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज एक रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक पक्का से कर दो, एक गिव अवे भी रखेंगे आप लोगों के लिए, सिंपल सा गिव अवे रखेंगे ताकि हर कोई जीते। अभी गिव अवे का एक क्वेश्चन भी पूछूंगा। बाकी वीडियो को लाइक पक्का से कर दीजिएगा दोस्तों। इस वीडियो का लाइक टारगेट हम लोग रखते हैं टेन थाउजेंड लाइक्स। आपका एक लाइक ना दस हजार लाइक्स को पूरा करने में बहुत मदद करेगा। तो सभी से रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक पक्का से कर दीजिएगा। केकेआर की टीम पे फिल सॉल्ट खेलते हुए दिखते हैं, अड़तीस, चौवन, तीस, अठारह। लास्ट मैच में डकी आउट हुए थे, बट इस वेन्यू पे एक मैच खेला है जिसपे इन्होंने चौवन रन किए हैं। हेड टू हेड एक मैच में पांच का इनका एवरेज है। प्लेयर अच्छे हैं दोस्तों, ध्यान रखिएगा। रिसेंट फॉर्म भी अच्छा था, लास्ट के दो मैच से चले नहीं है, वरना अगर आप लोग देख रहे थे कंसिस्टेंटली परफॉर्म कर कर आ रहे थे। इंटरनेशनल मैचेस भी जो इन्होंने खेले थे वहां पर भी सेंचुरी, दो सेंचुरी मारकर आ रहे थे अपने लास्ट पांच मैच पे। प्लेयर शानदार है। क्विंटन डीकॉक की अगर मैं बात करूं तो चार, फिर चौवन, फिर इक्यासी, फिर लास्ट के दो मैच में छह और उन्नीस रन। बाकी वेन्यू परफॉर्मेंस खराब है, पांच मैच खेला है, सिर्फ ग्यारह का इनका एवरेज है। हेड टू हेड रिकॉर्ड अच्छा है, चौदह मैच में सैंतीस का एवरेज है। ओवरऑल ipl का करियर देखोगे तो बत्तीस का इनका एवरेज है। वेन्यू पे अभी तक पांच मैच पे किसी भी मैच पे क्विंटन डीकॉक ने परफॉर्म नहीं किया, इस बात को ध्यान रखिएगा। केएल राहुल को देखोगे तो वेन्यू पे दोस्तों चार मैच में दो बार हाफ सेंचुरी बना चुके हैं। हेड टू हेड भी पंद्रह मैच में छह बार हाफ सेंचुरी बना चुके हैं। और अगर आप लोग देखोगे लास्ट के चार मैच से क्या है, केएल राहुल की हाफ सेंचुरी नहीं आई है, इस बात को ध्यान रखिएगा। तो हाई प्रोबेबिलिटी है कि इस मैच पे केएल राहुल आप लोगों को फिफ्टी प्लस करता हुआ दिखे, इस बात को भी ध्यान रखिएगा। क्यों? क्योंकि केएल राहुल का हेड टू हेड रिकॉर्ड भी अच्छा है, वेन्यू रिकॉर्ड भी अच्छा है। छोटी छोटी पारी तो आ रही है, बड़ी पारी ड्यू है, हो सकता है इस मैच पे आप लोगों को बड़ी पारी भी आती हुई दिख जाए। निकोलस पूरन की अगर मैं बात करूं तो चौसठ, बयालीस, चालीस, बत्तीस लास्ट मैच में डकी आउट हुए, ठीक है। उससे पहले हर मैच में इनका भी परफॉर्मेंस आ रहा था, लगभग हर मैच में परफॉर्मेंस था। हेड टू हेड आठ मैच में सत्ताईस के एवरेज से खेलते हैं। वेन्यू पे एक मैच खेला है, अट्ठावन का इनका एवरेज है, बेस्ट स्कोर अट्ठावन का है। फर्स्ट इनिंग्स के तो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे। सेकंड इनिंग्स पे चाहो तो आप लोग ड्रॉप करके चल सकते हो अगर लखनऊ की टीम सेकंड इनिंग्स पे बैटिंग करने आती है तो, ध्यान रखिएगा निकोलस पूरन के लिए। यह विकेट कीपिंग वाला सेक्शन है। अब देखो दोस्तों बैटिंग वाले सेक्शन को। बैटिंग वाले सेक्शन की अगर मैं बात करूं तो यहां पे आप लोगों को अंगकृष रघुवंशी खेलते हुए दिखेंगे। बैटिंग नहीं, चौवन चौबीस, प्लेयर अच्छा लग रहा है दोस्तों। तीन मैच में थर्टी नाइन के एवरेज से खेला है। लो सिलेक्शन परसेंटेज प्लेयर भी है दोस्तों, मेगा ग्रैंड लीग के लिए एक अच्छा प्लेयर है। क्यों? क्योंकि फर्स्ट डाउन पोजीशन पे खेलने आता है और दो मैच में अच्छा कर कर आ रहा है। वेन्यू का जो ट्रैक है वो बैट्समैन को फेवर करता है, हो सकता है कि एक बड़ी पारी आप लोगों को खेलता हुआ दिख जाए।
श्रेयस अय्यर तिरपन जीरो थर्टी नाइन अठारह चौंतीस, हेड टू हेड दो मैच में अट्ठाईस का एवरेज, एक बार पचास बना चुके हैं। वेन्यू परफॉर्मेंस खराब है, छह मैच में सिर्फ सोलह का एवरेज है, फोर्टी सेवन इनका बेस्ट स्कोर है। रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक है, बड़ी इनिंग्स कोई मेजर बड़ी इनिंग्स आने की एक्सपेक्टेशन तो नहीं है मुझे भी, ठीक है। वही एक एवरेज वाली पारी आ सकती है या बिलो एवरेज भी आ सकती है, कोई बड़ी इनिंग्स वाली पारी शायद आनी मुश्किल है। वेंकटेश अय्यर चौबीस सात पचास फिर पांच और तीन, थर्ड डाउन पोजीशन पे आने लग गए हैं। बाकी वेन्यू पे आठ मैच में सत्रह का एवरेज है, हेड टू हेड दो मैच में बारह का एवरेज है, ipl पे चालीस मैच में सत्ताईस का इनका एवरेज है। Low selection percentage player again important रहते हैं मेगा ग्रैंड लीग पे, क्योंकि अगर by chance top order collapse होता है तो यहां पर वेंकटेश अय्यर आप लोगों को एक काफी अच्छी और बड़ी इनिंग्स खेलता हुआ दिख सकता है। Rinku Singh fifth down position पे खेलने आते हैं, एज ए इंपैक्ट प्लेयर आए थे बैटिंग करने। बाकी 69, 23, 5, 26, 9 रन। बाकी वेन्यू पे 13 मैच में 47 का एवरेज है, जिसपे कि तीन हाफ सेंचुरी है। मौका मिलता है रिंकू सिंह को तो एक बड़ी पारी रिंकू सिंह इस वेन्यू पे खेल सकते हैं। ध्यान दीजिएगा, रिंकू सिंह ने इस वेन्यू पे बहुत अच्छी अच्छी पारी खेली है, इंपॉर्टेंट प्लेयर बन सकता है। ओके, बात करूं दोस्तों यहां पर लखनऊ सुपर जायंट्स की टीम पे देवदत्त पादिकल और आयुष बडोनी। देवदत्त पाडिकल जीरो नौ छह सात तीन, लगभग पांच मैच पे इसने कितना स्कोर किया बताओ, मतलब काउंट ही कर सकते हैं, सात तीन दस उन्नीस बीस पच्चीस रन बनाया, पांच मैच में पांच के एवरेज से खेल रहा है मतलब, जबकि एवरेज कितना है इसका छब्बीस का इसका एवरेज है, मतलब पांच मैच में कितने रन होने चाहिए, एक सौ पच्चीस एक सौ तीस रन होने चाहिए थे, हो कितने रहे, एक पच्चीस रन हो रहे। हो सकता है दोस्तों इस मैच में एक पारी आए, अच्छी पारी आए, मतलब थोड़ा सा रिस्क लेना चाहते हो ना, थोड़ा सा भी रिस्क लेना चाहते हो तो ट्राई कीजिएगा इस मैच पे, पक्का से ट्राई कीजिएगा। क्लियर, मेगा ग्रैंड लीग पे तो पिक करना ही है, स्मॉल लीग पे भी ट्राई किया जा सकता है, शायद अपोनेंट ना लाए, बहुत बार फ्लॉप हो गया दोस्तों, बार बार नहीं होगा। हो सकता है इस मैच पे अच्छी पारी खेलता हुआ दिखे, अगर 30-40 रन की भी पारी खेल देगा ना तो फिर कॉन्फिडेंस आ जाएगा, तो फिर एक बड़ी पारी की तरफ बढ़ सकता है। Ayush Badoni fifth down position पे खेलने आता है, एक आठ जीरो बीस, बाकी लास्ट मैच में पचपन रन की पारी खेली थी, ठीक है। वैसे हेड टू हेड के पॉइंट ऑफ व्यू से और मेगा ग्रैंड लीग के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इतना इंपॉर्टेंट मुझे नहीं लग रहा है, क्यों मालूम है, डाउन द लाइन काफी नीचे खेलने आता है और यहां पर एक पारी आ गई है, फिर अब कुछ मैच रुके रुकेगा, मतलब तीन चार मैच तक फ्लॉप भी रहेगा, फिर उसके बाद पारी आएगी एक, तो अभी के टाइम पे उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, चाहे मेगा ग्रैंड लीग की बात करो चाहे आप लोग बात करो स्मॉल लीग की। ऑलराउंडर वाला सेक्शन देखते हैं। हम्म ऑलराउंडर वाले सेक्शन पे आप लोगों को सुनील नारायण दिखेंगे, ओवर नंबर सातवां, नौवां, तेरहवां, पंद्रहवां, पूरे चार ओवर डालते हैं। वेन्यू पे तिरपन मैच में बासठ विकेट है, जिसमें कि चार विकेट होल्ड तीन बार है, पांच विकेट होल्ड एक बार है, मतलब बॉलिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। बैटिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से 47, 85, 27, लास्ट के तीन मैच पे बैटिंग पे भी परफॉर्म कर रहा है।
क्लियर? तो एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, बैटिंग पे करे ना करे बट बॉलिंग पे यहां पर इंपॉर्टेंट पिक बन सकता है, इस बात को ध्यान रखिएगा। एक अच्छा सीवीसी का भी कंटेंडर है क्योंकि बैटिंग बॉलिंग दोनों कर रहा है। रमनदीप सिंह 25 रन बैटिंग नहीं, 2 run 13 run. Mega grand league पे रिस्क प्लेयर पे आप लोग ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो, स्मॉल लीग पे उतना इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा। एंड्रे रसल की अगर मैं बात करूं तो यहां देखो चौसठ रन 2 विकेट, फिर 2 विकेट, फिर 41 रन 1 विकेट। लास्ट मैच में फ्लॉप रहा था, 10 ही रन बनाए थे और एक ही ओवर डाला था, विकेट रेस्ट रहा था। बाकी 37 मैच में 33 है और यहां पर अगर आप लोग देखोगे 36 के एवरेज से खेलता है, 50 यहां पर 5 बार बना चुका है। इस वेन्यू पे पसंद है एंड्रे रसल को भी खेलना। केकेआर की टीम फर्स्ट इनिंग्स पे बैटिंग करने आती है तो 16-17 ओवर पे इसे भेज दिया जाएगा, जो भी कंडीशन हो उस कंडीशन पे आप लोगों के लिए ये सीवीसी का बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट कंटेंडर रहेगा। क्लियर? इस बात को ध्यान रखिएगा। Marcus Stoinis 3 run 19 run 24 run 1 wicket, 58 run 8 run 0 wicket. बाकी वेन्यू पे 5 मैच पे 8 का एवरेज है, विकेट एक ही है, हेड टू हेड 11 मैच पे 16, मतलब परफॉर्म नहीं किया है। सिर्फ यहां पर 2 बार परफॉर्मेंस आया मार्कस स्टोइनिस का, उसके बाद परफॉर्मेंस नहीं कर पा रहे। स्पिन के अगेंस्ट स्ट्रगल करते हैं, देखा होगा आप लोगों ने, जहां पर स्पिन आया वहीं पर आउट हो जाते हैं। किसने आउट किया था? रवि बिश्नोई ने आउट किया था शायद, है ना, लास्ट मैच पे। बाकी क्रुणाल पांडे ये इंपॉर्टेंट बन सकता है दोस्तों, छठा ओवर, 13वां ओवर, 17वां ओवर। बाकी एक मैच में 3 विकेट निकाले, एक मैच में 43 रन की पारी खेली। बाकी वेन्यू पे 5 मैच पे 13 का एवरेज है और 4 विकेट है। हेड टू हेड 14 मैच पे 21 का एवरेज है और 8 विकेट है। दोनों में से एक ना एक तो आएगा ही आएगा। और ये हाई सिलेक्शन पे है, ये लो सिलेक्शन पे है, ठीक है, इस बात को ध्यान रखिएगा। मेगा ग्रैंड लीग पे टीम बनाते हैं। बाकी दोस्तों आज के गिव अवे का क्वेश्चन, एक हजार रुपए सीधा सीधा जीतोगे। बस आप लोगों ने बताना है कोई सी भी टीम पहले बैटिंग करने आती है उस टीम का स्कोर क्या होगा। मतलब अगर लखनऊ की टीम पहले बैटिंग करने आती है, आप लोगों को लगता है 168 रन बनेंगे 8 विकेट के नुकसान पे, तो ऐसा कमेंट कर दीजिएगा। जिसका कमेंट सही जाएगा उसे दोस्तों एक हजार रुपए का कैश अवार्ड मिलेगा और नेक्स्ट मैच पे अनाउंस करेंगे किसे मिला है। कमेंट क्या करना है, सीधा कमेंट करना है कितने रन बनेंगे और कितने विकेट्स, मतलब फर्स्ट इनिंग्स का स्कोर क्या रहेगा। जो भी टीम खेले उससे कोई मतलब नहीं है, बस आप लोगों ने रन लिख लेना है। बाकी वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करके Telegram ग्रुप को पक्का से ज्वाइन करना है। बॉलिंग वाला सेक्शन देखते हैं। बॉलिंग वाले सेक्शन पे मिचेल स्टार्क 31 मैच में 36 विकेट है, वेन्यू पे 2 मैच पे 1 विकेट है, 0 wicket 0 wicket 0 wicket, यहां 2 विकेट फिर 0 विकेट। ओवर नंबर पहला, तीसरा और चौदहवां। मिचेल स्टार्क को इस मैच पे विकेट्स मिल जाएंगे। पेसर को एडवांटेज है, मिचेल स्टार्क को विकेट्स मिलेगा, ध्यान रखिएगा। यहां मैंने प्रिडिक्ट किया था ना 2 विकेट मिलेगा, यहां पर दोबारा इससे मिलेंगे, 2 विकेट तक मिल जाने चाहिए, 2 प्लस भी मिल सकते हैं इस मैच पे, ध्यान रखिएगा। बड़ी विकेट वाली पारी मिचेल स्टार्क की भी आएगी, आएगी पक्का से आएगी और कैप्टन बनेगा उसी दिन, ध्यान रखिएगा इस बात को। वैभव अरोड़ा ये अच्छी बॉलिंग कर रहा है दोस्तों, दो विकेट, चार विकेट, छह विकेट, सत्रह विकेट, और ये लो सिलेक्शन परसेंटेज प्लेयर पे है, दो विकेट, तीन विकेट, दो विकेट, हर मैच में विकेट निकाल रहा है। अगर केकेआर की टीम फर्स्ट इनिंग से बॉलिंग करने आ जाती है तो ये इंपॉर्टेंट बॉलर बनेगा दोस्तों, मेगा ग्रैंड लीग पे तो पिक करना ही है। वरुण चक्रवर्ती, स्पिन को उतना एडवांटेज नहीं है, ओवर नंबर आठवां, दसवां, बारहवां और सोलहवां डालेगा। अच्छा, सेकेंड इनिंग्स पे मैंने क्या बोला है, क्योंकि डे का मैच है, सेकेंड इनिंग्स पे इंपॉर्टेंट रहेंगे स्पिनर, तो केकेआर की टीम सेकंड इनिंग्स पे बॉलिंग करने आएगी तो इंपॉर्टेंट बन सकता है, इस बात को ध्यान रखिएगा। वेन्यू पे नौ मैच में सिर्फ दो ही विकेट है, बट ध्यान रखिएगा इस बात को कि सेकंड इनिंग्स पे इंपॉर्टेंट बन सकता है। रवि बिश्नोई की अगर मैं बात करूं तो यहां देखो सात, नौ, ग्यारह, सोलह, दो विकेट इसने निकाले थे। बाकी वेन्यू पे दो मैच पे तीन विकेट है, हेड टू हेड सात मैच पे नौ विकेट है। वही ध्यान ध्यान रखना है, स्पिन को सेकंड इनिंग्स में लेना है, ठीक है ना। यश ठाकुर, लखनऊ की टीम फर्स्ट इनिंग्स में बॉलिंग करे, important player, clear. Over number चौथा, दसवां, चौदहवां, अठारहवां, एक बार पांच विकेट भी होल्ड कर चुका है इस वेन्यू पे, एक मैच पे दो विकेट निकाले हैं, ध्यान दीजिएगा इस पे। नवीन उल हक की अगर मैं बात करूं तो जीरो विकेट, जीरो, दो, एक, एक, बाकी ओवर नंबर दूसरा, आठवां और पंद्रहवां डालेगा। अरशद खान, ये एक ट्रंप पिक बन सकता है मेगा ग्रैंड लीग का आप लोगों के लिए, ठीक है ना। ट्रंप लिख लो इसे, मैं बता रहा हूं। लास्ट मैच में विकेट लेस गया था, पहला, तीसरा, पांचवा, उन्नीसवां, बट बॉलिंग अच्छा करता है, ट्रंप बन सकता है, ध्यान रखिएगा इस प्लेयर पे, अरशद खान पे। लो सिलेक्शन परसेंटेज प्लेयर पे ट्रंप प्लेयर्स की भूमिका निभा सकता है। इंपैक्ट प्लेयर्स, अनुकूल रॉय दो ओवर डाला था, पांचवा और आठवां, बाकी कुछ मेजर इंपैक्ट मुझे नहीं लगता है करेगा, इतना इंपॉर्टेंट लग नहीं रहा है मुझे। दीपक हुड्डा फोर डाउन पोजीशन पे आया था बैटिंग करने, क्योंकि बैटिंग लाइनअप कोलैप्स हुई थी, ग्यारह, पांच, पंद्रह, छब्बीस, दस, बाकी देख लीजिएगा, वैसे इंपॉर्टेंट बन सकता है किसी भी कंडीशंस पे, क्योंकि अच्छा प्लेयर है, इस बात को ध्यान रखिएगा। इस वेन्यू पे एक बार 45 रन का इन्होंने एक इनिंग्स खेली है, इस बात को ध्यान रखिएगा। मतलब लो सिलेक्शन इंपॉर्टेंट प्लेयर एक बन सकता है मेगा ग्रैंड लीग के पॉइंट ऑफ व्यू से। बाकी इंपॉर्टेंट मैचअप्स को देखो अब। रवि बिश्नोई ने रिंकू सिंह को 14 बॉल पे 15 रन देकर दो बार आउट कर रखा है, ध्यान से देखिएगा सारे मैचअप्स को। उसके बाद अगर आप लोग देखोगे, कृणाल पांडे ने दो बॉल पे चार रन देकर एक बार आउट कर रखा है सुनील नारायण को। तो दोस्तों एक और बात है, कल के मैच पे ना, क्योंकि सुनील नारायण तो ओपन करेगा, हो सकता है आप लोगों को कृणाल पांडे ओपन करता हुआ दिख जाए बॉलिंग पे, और अगर कृणाल पांडे ओपन कर देता है बॉलिंग पे और बाई चांस सुनील नारायण को वो आउट भी कर देता है, क्योंकि पहले उसने करा है, दो बॉल पे एक बार आउट किया है, पहली बॉल पे मारा चौका, दूसरी बॉल पे लिया विकेट, क्लियर। तो हो सकता है कि इस मैच पे भी वो रिपीट कर दे, चांसेस हाई है, इसीलिए ऐसे low selection percentage player important रहेंगे, ध्यान रखिएगा, मैंने बताया हुआ है आप लोगों को। मार्कस स्टोइनिस, ने पांच बॉल पे 18 रन देके मतलब खूब पिटाई हुई है, एक बार आउट कर रखा है रिंकू सिंह को, वही डेथ पे आउट किया होगा। बाकी उसके बाद देखोगे तो नवीन उल हक को देखो, नवीन उल हक ने 33 बॉल पे 44 रन देकर दो बार आउट कर रखा है एंड्रे रसल को, ठीक है ना। डेथ पे आएगा एंड्रे रसल मारने तो उस टाइम आउट हुआ होगा। बाकी मिचेल स्टार्क का मैचअप देखो तो यहां पर देखो, मिचेल स्टार्क ने लेफ्टीज को तो परेशान करता ही है मिचेल स्टार्क, 25 बॉल पे 29 रन देकर दो बार आउट कर रखा है क्विंटन डिकॉक को, और 9 बॉल पे 7 रन देकर दो बार आउट कर रखा है निकोलस पूरन को। इस बात को ध्यान रखिएगा। बाकी आगे और चलोगे तो यहां देखो सुनील नारायण को देखो, सुनील नारायण ने काफी को परेशान किया है, चौवन बॉल पे इक्यावन रन देकर तीन बार आउट कर रखा है क्विंटन डिकॉक को, सत्तर बॉल पे 105 रन देकर दो बार आउट कर रखा है केएल राहुल को, आठ बॉल पे नौ रन देकर एक बार आउट कर रखा है देवदत्त पादिकल को, और 125 बॉल पे 141 रन देकर दो बार आउट कर रखा है निकोलस पूरन को। ये सुनील नारायण के कुछ इंपॉर्टेंट मैचअप्स है। बाकी बात करूं वरुण चक्रवर्ती की, तो वरुण चक्रवर्ती ने 32 बॉल में 39 रन देकर दो बार आउट कर रखा है क्विंटन डिकॉक को, 9 बॉल पे 6 रन देकर एक बार आउट कर रखा है मार्कस स्टोइनिस को, उनतीस बॉल में इक्यावन रन देकर दो बार आउट कर रखा है निकोलस पूरन को। ध्यान रखिएगा इन मैचअप्स को। और भी इंपॉर्टेंट मैचअप्स है। एंड्रे रसल को अगर आप लोग देखोगे तो इन्होंने भी 44 बॉल पे 100 रन देकर दो बार आउट कर रखा है क्विंटन डिकॉक को, 28 बॉल में 24 रन देकर चार बार, तो निकोलस पूरन के लिए खतरा है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। बाकी चार बॉल पे आठ रन देकर एक बार आउट कर रखा है देवदत्त पाडिकल को। बाकी निकोलस पूरन को भी 93 मैच पे 148 रन देकर छह बार आउट कर रखा, मतलब मार्कस स्टोइनिस और निकोलस पूरन दोनों को काफी परेशान करते हैं एंड्रे रसल, इस बात को ध्यान रखिएगा। बाकी दोस्तों अभी के टाइम पे जो मेरी स्मॉल लीग की टीम है वो टीम कुछ ऐसी है, Phil Salt, KL Rahul, Quinton de Kock, Shreyas Iyer और निकोलस पूरन। बाकी यहां पर अगर आप लोग देखोगे सुनील नारायण, एंड्रे रसल और मार्कस स्टोइनिस है। बाकी वैभव अरोरा, मिचेल स्टार्क और यश ठाकुर है। कैप्टन दोस्तों मैंने सुनील नारायण को रखा है, वाइस कैप्टन केएल राहुल को रखा है। आप लोग चाहो तो कैप्टन एंड्रे रसल को कर सकते हो अगर केकेआर की टीम फर्स्ट इनिंग्स में बैटिंग करने आती है, इस बात को ध्यान रखिएगा। चेंजेस मैं आप लोगों को Telegram ग्रुप पे अपडेट करूंगा अगर इस टीम पे कुछ भी चेंजेस होते हैं तो। चेंजेस जनरली हो जाते हैं, इस बात को भी ध्यान रखिएगा। इसीलिए माई इलेवन सर्कल ऐप को डाउनलोड करना है और Telegram ग्रुप को पक्का से ज्वाइन करना है। धन्यवाद दोस्तों।